कि बिस्मिल्लाहिर रह्मानी रहीम असलाम अलेकुम फ्रेंट्स आपका स्वागत है हमारे चैनल डेली कुकिंग तड़का में आज हम बनाएंगे बेसं से बनने वाली बहुत ही स्वाधिस्ट सब्जी यहां पर हमने एक कटोरी बेसं लिया है यह बड़े साइज की कटोरी है दो मीडियम साइज की प्याज को हमने यहां पर पेस्ट बना कर रखा है पेस्ट बना कर ही हमने इसका लेना है दो मीडियम साइज की प्याज है दो बड़े चमच हमने जिंजर और गारलिक का पेस्ट यहां पर लिया है हाफ टीस्पून हमने नमक लिया है हाफ टीस्पून ह लाल मिर्च पॉडर लिया है, टूई स्पून यहां पर धनिया पॉडर लिया है, 200 ग्राम के करीब हमने यहां पर ओयल लिया है, ओयल हमारा गरम हो चुका है, चलिए हम इसकी ग्रेवी बनाना स्टार्ट करते हैं, पेले हम ओयल में जेरा एड़ करेंगे, जेरा गोल्डन ब्राम हो चुका है, हम यहां पर एड़ करेंगे, ओलियन, यहां हमने ओलियन का पेस्टेड किया है, जिंजर गारलिक का पेस्टेड करेंगे, अब हम यहां पर नमक अड़ करेंगे, मसाले जो हमने लिये तो एड़ कर देंगे, अब हम यहां पर थोड़ा पानी अड़ करेंगे, टार कि मसाले अच्छे सभुन जाएं, तोड़ा पानी हम और एड़ करेंगे तोड़ा पानी हम और एड़ करेंगे मसालो को भूनने देते हैं अब हम हमने एक कटोरी यहां पर बेशन लिया था अब हम यहां पर एड़ करेंगे तोड़ा कम है यहां पर नमक पर एड़ करेंगे मसालो में हमने यहां पर लिया है हाफ टी स्पून हल्दी कोडर लिया है अब हम इसका पेस्ट बनाकर रेड़ी करेंगे थोड़ा थोड़ा पानी हम यहां पर एड़ करेंगे कि यहां पर हमने ज्यादा थिक पेस्ट नहीं बनाना है कि मीडियम ही हम यहां पर पेस्ट बनाएंगे थोड़ा थोड़ा पानी एड़ करके हम यहां पर पेस्ट रेड़ी करेंगे इसमें लम सुना पड़ें हमेज चीज का खास तोर से धियान रखना है कि अग्रवा पानी एड़ करेंगे अग्रवा थोड़ा थिसे आगे अग्रवा थिक पानी एड़ करेंगे पेस्ट बनकर रेड़ी हो चुका है आप देखते हैं इस तरह कि हमने इसको ज्यादा थीक नहीं करना है नहीं जाता हमने इसे पदला यहां पर करना है अपरिश्ट बनकर रेड़ी है हमने आपर नमक और रेड़ किया था जाएके के मताबिक चेक करके अपने जाएके के मताबिक कमिया जादा कर सकते हैं यह सिर्फ बेशन से बनने वाली स्वादिस्ट रेसिपी हैं मसाला भी यहां पर हमारा भूनकर रेडी हो चुका है मातालो को में अच्छे प्राई करना है अब हम यहां अब हमने हरी मिच पी है आप चाहें को नहीं बारी किसेश में कट कर ते भी समय अब हम यहां आप इस ग्रेही के लिए पानी यड़ करेंगा हम यहां पर और फानी एड़ कर देंगे हमने यहां पर तकरीबन दो बड़ी कोटोरी पानी एड़ किया है तरी में बोई लाने के बाद हम गेंस का फ्लेम ओप कर देंगे यहां पर पेन गरम होने के लिए रख दिया है पेस्ट हमारा बनकर रेड़ी हो चुका है हम यहां एक कटोरी की मदद से थोड़ा पेस्ट लेंगे मेडियम लो फ्लेम पर हम यह ने यहां पर कुक करेंगे आप यहां पर पेले तेल अपलाई करें आपके पास नो निस्टिक पैन है तो बिना तेल के ही एवन करेंगे पर रेड़ी हो जाएंगे आपका नॉर्मल तवा है अगर तो आप यहां पर पेले तेल अपलाई करें जिससे बड़ी आसानी से बन जाएंगे थोड़ी देर के लिए हम इसे पकने देते हैं आप देखेंगे यह थोड़ा उफर से ड्राई हो चुका है अब हम इसे यहां पल्टेंगे नहीं फ्रेंड्स यहीं से इसको प्लटने के कोशिश करेंगे देरे देर हम इसकी साइडोसे इसको अलब करेंगे बाकी भी हमने ऐसे ही हुआ है कि थोड़ा सट्राई होने के बाद हम इसको फोल्ड कर देंगे यह हमने बेसन के सभी चिल्लो को फोल्ड करना है बाकी सब को हम यहां पर इसी बनाकर रेडी कर लेगे आप देखेंगे फ्रेंड्स सभी चिल्ले यहां पर बनकर रेडी हो चुके हैं इन्हें मल्टे पल्टे भी कहते हैं यह खाने में बड़ी ही स्वादिस्ट लगते हैं यह रेडी हो चुके हैं अब यहां मिने छोटे-छोटे पीसिस में कट करेंगे हमने यहां पर इने छोटे-छोटे पीसिस में कट कर लिया अब देख सकते हैं ग्रेवी हमारी नहीं पर रेडि है, अब हमें पूल अ मेरी में काल्टो की ख़जी है रेजिवा, यह बेशन से बनने वाली बड़ी स्वाधिस्ट रेसीपी है यह आप इसे जरूर ट्राइप करिएगा बहुत ही आसानी से बन जाती है, आपके पास नोनिस्टिक पैन नहीं है, तवा पैन नहीं है, तो आप कोई भी तवे पर इसे तेल अपलाई करने के बाद आसानी से बना सकते हैं, अब हम यहाँ पर धनिय के पत्तों से सब्जी को अनिशिंग करेंगे, देखिएगा फ्रेंट्स, सब्जे बनकर रेडी हो चुकी है, बड़ी ही स्वादिस्ट सब्जी है, बहुत ही लाजवाब और स्वादिस्ट सब्जी है, इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, और हमार चैनल, हमारी यूट्यूब चैनल, डेली कुकिंग तड़का को जल्दी से सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, कमेंट और शेर जरूर करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, एक और अच्छी सी रेसिपी के साथ, तब तक के लिए, अल्ला हाफिज